उत्तर परदेश के हर्दोई के पच्छ देवरा थाना इलाके में पुरानी रंजिश के चलते कुछ दबंगों ने लाइसेंसी बंदूग से क्व्यक्ति पर फायर कर दिया जिससे वह गंभी रूप से घायल हो गया साथ ही पास में खड़े एक दस वर्ष ये बालक के भी गोली लगी है जिससे वह भी घायल हो गया घायलों को सियसी शहाबाद में भरती कराया गया है हालत चिंता जनक होने के कायन हर्दोई रैफर किया गया है पच्च देवरा थाना शेतर के ग्राम चांदपूर नागर निवासी राम बहादूर दस वर्ष पुत्र बलराम तथा महिंदर को गोली लगने से घायल हुए हैं बताया जा रहा है कि राम सिंग और राम प्रसाद का गाउं के ही महिंदर पुत्र कल्यान से भूमी विवाद चल रहा था इसी के चलती जगड़ा फसाद हो चुका है देर रात पर आली रखने को लेकर दोनों में विवाद हुआ जिससे नाराज होकर राम सिंग और राम परसाथ में महिंदर पर फायर जोख दिया जिससे महिंदर और पास में खड़ा राम बहादूर बालक घायल हो गया गायलों को शाहबाद सियसी में भरती कराने के बाद हर दोई रैफर कर दिया गया है गायलों को शाहबाद सियसी में भरती कर दिया गया है गायलों को शाहबाद सियसी में भरती कर दिया गया है